Hello friends, welcome to Student Pedia. Teaching aptitude के 10 MCQ questions every day discuss कर रहा हूं आपके साथ। ये पार्ट 18 है, अदर्स पार्ट भी आप देख सकते हैं। सर्च करना है Student Pedia teaching aptitude MCQ questions, वो सर्च लिस्ट पे टॉप पे आ जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन 171 की देखें तो बोला गया है if a student of your class passes examination with very good marks then you would, आपका जो है एक स्टूडेंट है वो अच्छे मार्क्स से पास हो जाता है एग्जामिनेशन, तो ऐसे में क्या करेंगे आप? ऑप्शंस कुछ दे दिए गए हैं जो कि आपको देखने हैं। बोला गया है give the credit for this to yourself, आप उसकी जो है क्रेडिट अपने आप को देंगे कि मैंने अच्छा पढ़ा है इसलिए उसने पास करा अच्छे एग्जामिनेशन में अच्छे मार्क्स से। यहाँ पर जो है प्राइज करेंगे स्टूडेंट को, तारीफ करेंगे स्टूडेंट के लिए, स्टूडेंट को उसके अचीवमेंट के लिए। यहाँ पर ऑप्शन सी बोला गया है start considering yourself to be the superior to other teacher, आप अपने आप को बड़ा मानने लगेंगे अदर टीचर से। यहाँ पर बोला है like that all should praise you, यहाँ पर जो है आप पसंद करेंगे सब आपको यहाँ पर तारीफ करें आपकी, तो कौन सा सही होने वाला है? बिल्कुल ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। उस स्टूडेंट ने पढ़ाई करी, उसने पास करा एग्जामिनेशन अच्छे मार्क्स से, तो आप उसको जो है तारीफ करनी है आपको, ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। 172 क्वेश्चन देखा जाए, बोला गया है student of your class remain away from study throughout the year, further when the examination is near he keep requesting you for giving the private coaching, what you be what will be your opinion. एक स्टूडेंट है जो यहाँ पर क्लासेस नहीं करता थ्रू आउट द ईयर और एग्जामिनेशन के टाइम आपको बोलता है कोचिंग मुझे दे दीजिए, मुझे एग्जामिनेशन पास करनी है, आपको ओपिनियन क्या होगा? You will give him private coaching, आप उसे कोचिंग दे देंगे अलग से बुलाकर। यहाँ पर जो है आप कोचिंग तो देंगे पर फी बहुत ज़्यादा लेंगे। यहाँ पर बोला गया है ऑप्शन में कि आप वहाँ पर जो है नहीं देंगे कोचिंग उसे, और यहाँ पर ऑप्शन डी देखें कि आप जो है प्राइवेट कोचिंग दे, देंगे उसे, हेल्प करेंगे एग्जामिनेशन पास करने में। बदला दूं यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट होने वाला है क्योंकि उसने साल भर क्लास नहीं करी। यहाँ पर रीजन हमें नहीं बताया गया कि क्या प्रॉब्लम थी, क्यों क्लास नहीं करी, बट वो एग्जामिनेशन के लिए सिर्फ आ रहा है, तो ऐसे में जो है टीचिंग यहाँ पर प्रोफेशन है जिसमें हेल्प आपको नहीं करनी है ऐसे स्टूडेंट की जो यहाँ पर अच्छे डिसिप्लिन नहीं है। अगर यहाँ पर कोई वीक स्टूडेंट होता जिसने क्लास करी तो ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होने वाला होता। बात करें क्वेश्चन नंबर 173 की, बोला गया है what is the best method in opinion to help the little children remembering the subject. या आपके हिसाब से कौन सा यहाँ पर सबसे अच्छा यहाँ पर को होने वाला है मेथड जिससे एक बच्चा जो है, एक छोटा स्टूडेंट लिटिल चिल्ड्रन, वो आसानी से याद कर ले एक सब्जेक्ट को। और यहाँ पर ऑप्शन दे दिए गए हैं। बोला गया है अंडरस्टैंडिंग इट फ्रॉम हार्ट, दिल से समझ, समझने, समझ जाएंगे तो वो जो है सबसे बेस्ट मेथड है आपके हिसाब से। रिमेम्बरिंग विथ केयर, रिमेम्बरिंग यहाँ पर जो है वो याद करेंगे केयर के साथ। Repeating it time to time and remembering it, यहाँ पर repeating it time to time जो है बार बार आप उसे दोहराएंगे, पढ़ाएंगे। Storing it in the brain, कौन सा सही होने वाला है? बिल्कुल यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट होगा। आप जितनी बार रिपीट करेंगे टाइम टू टाइम उतनी आसानी से उसे याद होगा। ऑप्शन सी यहाँ पर जो है करेक्ट होगा। 174 देखिए, बोला गया है only one teacher teaches little children in school, do you consider it to be beneficial. आप देखिए बच्चों को जो है सिर्फ एक टीचर पढ़ाती है, जैसे मदर टीचर हम बोलते हैं। यहाँ पर काफ़ी स्कूल्स में ऐसे फैसिलिटी नहीं, पर अब जो है स्कूल्स बहुत सारे हो गए हैं जिसमें एक टीचर देखने को मिलता है जो बच्चों को पढ़ाती हैं। इसके बेनिफिट क्या है? तो बोला गया है does not make any difference, यहाँ पर जो है कोई डिफरेंस नहीं आती मल्टीपल टीचर या सिंगल टीचर में। बोला गया है it is beneficial custom, it is boring custom, it harm both the teacher and the student. कौन सा सही आपके हिसाब से होगा?
यहाँ पर बतला दूँ काफ़ी बेनिफिशियल कस्टम है, याद रखना है आपको। यहाँ पर जो है एक टीचर ज़्यादा बेनिफिशियली पढ़ा सकती है और इसलिए आप देखेंगे मदर टीचर का कॉन्सेप्ट जो है सारे टीचर स्कूल्स में आ जा रहा है यहाँ पर। और यहाँ पर जो है पहले भी काफ़ी फॉलो की जाती थी, इसमें अगर आप देखें जाकर स्टडी करें इसके बारे में तो काफ़ी बेनिफिशियल है ये। 175 देखिए बोला गया है because of appointment of new teacher in the little classes every now and then students, यहाँ पर जो है देखिए नए टीचर जो आते हैं उसमें जो है क्या होता है आपसे पूछा जा रहा है। यहाँ पर जैसे बोला गया है गेन न्यू एक्सपीरियंस, नए टीचर आएंगे तो आपका गेन होगा new experience. Take time to get mix up with the new teachers, यहाँ पर जो है ज़्यादा टाइम लगेगा मिक्सअप होने में। और have adjust themselves with new teacher from the scratch, तो यहाँ शुरुआत से आपको एडजस्ट करना होगा टीचर्स के साथ, उनके अलग नियम कानून होंगे। यहाँ पर ऑप्शन डी बोला गया have to face new difficulty every time is happen, आपको जो है डिफिकल्टी होगी बार बार जो है टीचर चेंज हो जाएगा तो हर टाइम आपको यहाँ पर प्रॉब्लम होगी। क्या सही है, कौन सा सही लग रहा है आपको, तो बता दूँ यहाँ पर आपको नया एक्सपीरियंस होगा, नए टीचर आएंगे तो न्यू एक्सपीरियंस लाएंगे तो आपको कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस होने वाला है। ऑप्शन वन हंड्रेड, यहाँ क्वेश्चन 176 देखे बोला गया है the attitude view point of the teacher toward the weak student of the class should be, यहाँ पर जो है कैसा एटीट्यूड होना चाहिए, व्यू पॉइंट होना चाहिए एक टीचर का टुवर्ड्स कमजोर स्टूडेंट। यहाँ पर जो है क्लास में कमजोर स्टूडेंट होते हैं तो उसे आप जो है कैसे देखते हैं, तो बोला गया है सिंपैथी एंड फ्रेंडली, आप जो है यहाँ दोस्त के टाइप में देखेंगे उसे जो है थोड़ा मानेंगे। यहाँ पर ऑप्शन बी बोला गया फुल ऑफ इग्नोर, इग्नोरेंस, आप पूरा इग्नोर कर देंगे। यहाँ पर लिबरल पूरी आज़ादी दे देंगे, हार्श रहेंगे उसके खिलाफ, उसके अगेंस्ट, तो कैसा आपका रहने वाला है, तो बता दूं ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा, जो कमजोर होगा उसे थोड़ी आपको सहानुभूति देनी होगी। यहाँ पर 177 की बात करें, बोला गया है why is there a need of lunch for little children in the school. आप देखिए यहाँ पर जो है बच्चों की स्कूल्स 10 तक जो है यहाँ पर लंच पीरियड दी जाती है, बाद में भी काफ़ी जगह हो गई 12 तक, उसके बाद ऐसा कुछ भी कॉन्सेप्ट नहीं रहता। तो बता दूं यहाँ पर कौन सा सही ऑप्शन होगा, children are habitual of eating time again and, यहाँ पर जो है तो वक्त के साथ ये जो है टाइम से खाएं, यहाँ पर इससे हैबिट हो जाती है। ऑप्शन बी बोला गया है due to the greed of for the lunch children do not remain absent from the school, यहाँ पर लंच की जो है लालच से स्कूल आए स्टूडेंट, इसलिए जो है ये अच्छा है। Children get some nutrition diet, children जो है यहाँ पर न्यूट्रिशनल डाइट लेंगे। और यहाँ पर बोला गया है option D laziness of children is remove, कौन सा सही होगा बतला दो, ऑप्शन सी करेक्ट होने वाला है। Children get some nutritional diet, यहाँ पर लंच जो मिलता है उस पर न्यूट्रिशनल डाइट होगा, कहीं ना कहीं उनकी हेल्प करेगी, अदरवाइज यहाँ पर स्कूल्स पे रहना लंच नहीं होगा तो काफ़ी यहाँ पर कमजोर हो जाएंगे बच्चे। 178 की बात करें, बोला गया है should there be separate period for the class of very little children और नॉट। यहाँ पर देखिए पीरियड्स का कॉन्सेप्ट नहीं होता बच्चों में, ठीक है, काफ़ी जगह होगा भी पर नॉर्मली नहीं रहता, तो ये सही है या नहीं आपको बताना है। यस there should be, यहाँ पर होना चाहिए। ऑप्शन बी देखिए बोला गया है no there should not be, यहाँ पर नहीं होना चाहिए। दे मे और may not be there, it hardly make any difference, हो ना हो इससे जो है कोई फर्क नहीं पड़ता। ऑप्शन डी बोला गया है because of separate period they get good training, separate period में जो है उनकी गुड ट्रेनिंग होती है, कौन सा यहाँ पर करेक्ट होगा। ऑप्शन 178 की आप देखें तो यहाँ पर जो है बी करेक्ट होने वाला है। क्यों बी करेक्ट होगा?
क्योंकि यहाँ पर जो है अब यहाँ पीरियड का कॉन्सेप्ट नहीं रहता, वो आसानी से पढ़ लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है कोई लिमिट नहीं होती। पीरियड में क्या होगा, यहाँ पर एक टाइम लिमिट होती है जिससे वो सही इफिशिएंटली सीख नहीं पाते। Option one hundred, question one hundred seventy nine देखिए बोला गया है, when should be meeting of parent teacher associated to be held. कब यहाँ पर जो है मीटिंग जो होती है पेरेंट और टीचर की होनी चाहिए। After the declaration of result of the examination, normally यही किया जाता है, रिजल्ट के बाद जो है मीटिंग होती है। After admission of new student in school, यहाँ पर जब न्यू स्टूडेंट जब आएंगे एडमिशन लेंगे उस टाइम पे होनी चाहिए। फ्रॉम टाइम टू टाइम होना चाहिए, यहाँ वक्त के साथ जो है कभी भी हो जाए, हफ्ते में महीने में। यहाँ पर जो ऑप्शन डी बोला गया है एट ओकेजनल ऑफ एनुअल फंक्शन और एनी अदर सिमिलर ओकेजन, तो यहाँ पर कभी कभी होना चाहिए, स्पेशल ओकेजन या साल में एक बार। तो बतला दूँ यहाँ वक्त के साथ साथ होना चाहिए, फ्रॉम टाइम टू टाइम, ये जो है आपको याद रखनी है, ये ज़्यादा एफिशिएंट होता है। क्वेश्चन नंबर 180 देखिए बोला गया है, normally when the little children are taught A B C D I U, they are told to put their fingers on the alphabet, what is the reason for this. आप देखिए बच्चों को जब पढ़ाया जाता है A B C D alphabets या आई यू, तो यहाँ पर जो है उन्हें बोला जाता है वर्ड पे रखे अपनी फिंगर्स को। ऐसे में क्या होगा, बोला गया option A, while they keep their fingers on alphabet their attention remain focused on the book. आप जो है अल्फाबेट में रखते हैं तो उनका फोकस रहता है बुक में। They like to see the colour sketches photograph in the photo, वो उन्हें अच्छा लगता है देखने में photo sketch. They are able to remember the shape और ऑफ एवरी अल्फाबेट, ऑल ऑफ दिस. कौन सा सही होगा बतला दूं, यहाँ पर हम जो है हाथ रखवाते हैं क्योंकि यहाँ पर याद रखिए आप, उन्हें याद हो जाता है कौन कैसा दिखता है, जिससे वो लिखना सीख जाते हैं। ठीक है, तो ये आपको याद रखनी है। तो ये जो है थे पार्ट 18 कंप्लीट है, पार्ट 19 नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगा। Thanks for watching, best of luck.